तो दोस्तो रीट परिक्षा को लेके यहाँ पर जैन समाज का बहुती बड़ा रियक्षन सामने आ रहा है आपको बता दे रीट 2021 रीट परिक्षा को महविर जैनती पर नहीं कराने की मांग जो है एक बार फिर से काफी ज़्यादा सुर्कियों में उठ चुकी है आपको बता रीट परिक्षा को लेके महविर जैनती के परोपर रीट परिक्षा कायोजन किया जा रहा है जो 25 अपरेल को जो एकजाम डेट फिक्स हुई है 25 अपरेल को जो महविर जैनती है उसी दिन रीट कायोजन कराया जा रहा है तो और उसी दिन महविर जैनती होने के कारण जैन सम आपको बता दे राजस्तान में अजमेर नगर निकम के उप महापूर नीरत जैन ने मुख्यमंत्री असो गैलोत को पत्र लिखकर रीट परिक्षा महाविर जैनती के दिन 25 अपरिल को आयोजित नहीं कराने की मांगी है जैन ने अपने पत्र में लिखा है कि रीट की परिक्षा महाविर जैनती के बजाए किसी और दिन कराकर जैन समाज की अभ्यारतियों को रहत प्रदान करे जैन समाज की अभ्यारतियों को जो है एक तरीके से एक्जाम में सामिल करे उन्हेंने काया कि महावीर जैनती के दिन रीट परिक्षा कायोजन की गोशना में जैन समाज के लिए काफी वड़ा धरम संकट खड़ा हो गया है जिसके चलते जैन समाज के वेरुजगार युवाओं के साथ खिलवार किया जा रहा है वहीं दोस्तों आपको बता दे उन्होंने पत्र में लिखा है कि जैन समाज के सबसे बड़े आर्थी कोर्पर वे बात करें महावीर जैनती पर आज तक कोई भी परिक्षा का आयोजन नहीं किया गया है लेकिन ये पहला मोका है जब महावीर जैनती के दिन रीट परिक्षा ज आंती धारिवाल और बोड के अध्यक्स को भी पत्र लिखकर जैन समाज की मांग पर विचार करने की यहाँ पे पहले ही इस पर मांग करने की जो है पत्र लिखकर पहले ही उन्हें आउगत करा दिया गया था उनलेखनी है कि दोस्तों अजमेर मुख्याला इस्तित माद्मिक सिख्या बोड के अध्यक्स जोन डीपी जारोली पहले ही यह बात कह चुके है कि भगवान महाविर जैनती के दिन जो है रीट परिक्षाक तिती नहीं कराई जाएगी दोस्तों अभी जो है हाल फिलाल इसकी कोई भी एक्जाम डेट में बदलाव नहीं हुआ है अब इसकी अग्याम डेट है 25 अपरेल ही फिक्स की हुई है दोस्तों लगबग हम बात करें संभावना यहीं बताई जारी है कि 25 अपरेल को यह अग्याम हो गया लेकिन फिर भी दोस्तों यहाँ पे 25 अपरेल की जो परिक्षा तिती है इसमें बदलाव हो भी सकता है क्योंकि जैन अज एक जुट होकर पूरी तरीके से यहाँ पर अब जो है नाले का दर्वाजा खटखटाने वाला है तो दोस्तों रीट परिक्षा तिती को लेके कोई भी बड़ा बदलाव आएगा उसके बारे में हम आपको पलपल की अब्रेट हमारे योट्यूब चैनल के मादम से जरूर करें और दोस्तों आप रीट परिक्षा तिती में बदलाव चाहते हैं या नहीं चाहते तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा